नमस्कार, मैं हिमांशु मिश्रा, Madhya Pradesh बुलेटिन में आपका स्वागत है। खबरों का रुख करेंगे। खबर हरदा से है, जहां पर कृषि मंत्री कमल पटेल ने कोविड के बाद आने वाली दूसरी बीमारियों से इलाज के लिए जिला चिकित्सालय में 11 बेड के कोविड वार्ड का लोकार्पण किया है। इस अवसर पर मंत्री पटेल ने कहा कि कोविड से ठीक हो जाने के बाद में कई दूसरी बीमारियां भी लोगों को घेर रही हैं, जिससे कि निपटने के लिए हरदा जिला अस्पताल में अलग से कोविड वार्ड खोला गया है। इस वार्ड में ब्लैक फंगस और अन्य बीमारियों का इलाज किया जाएगा। वहीं पर मंत्री पटेल का कहना है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आश्वस्त किया है कि प्रदेश के जबलपुर, भोपाल, इंदौर, रीवा और ग्वालियर मेडिकल कॉलेज में ब्लैक फंगस का इलाज निःशुल्क किया जाएगा। सिंगरौली जिले के दौरे पर आए प्रभारी मंत्री राम खेलावन पटेल ने मोर, मोरवा पुराना सरकारी हॉस्पिटल कोविड 19 केयर सेंटर प्रारंभ किया। आपको बता दें कि कोविड 19 के दूसरे चरण में बढ़ते हुए संक्रमण को देखते हुए सिंगरौली विधायक के द्वारा प्रभारी मंत्री को पत्र लिखकर मोरवा समेत आसपास के लोगों को आसानी के लिए कोविड केयर सेंटर खोलने की मांग की थी, जिसको देखते हुए प्रभारी मंत्री जिला प्रशासन के द्वारा ऑक्सीजन समेत मोरवा में 25 बेड का केयर सेंटर की व्यवस्था बनाई गई है।
क्या है कि पाँच गैस युक्त बेड है और पच्चीस साधारण और बाकी सभी सफाई कर्मचारी, डॉक्टर, स्टाफ, नर्स, ये सब उपयुक्त रहेंगे। जितना है जितने जितने का देखने का उनको रहेगा उतने में पूरी तरह से वहाँ अब वो क्या है, पुराना ये अस्पताल बिल्डिंग है, अब उसी को ठीक ठाक कर दिया जा रहा है और आशा करते हैं कि
गुना में कैबिनेट मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया ने प्रेस वार्ता आयोजित की, जिसमें कि उन्होंने बताया कि कोरोना संक्रमण की महामारी में प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान दिन भर बैठकों में निर्देश देते हुए समीक्षा कर रहे हैं। विरोधी पार्टी महामारी को रोकने जैसे कार्यों में झूठी अफवाहें फैला रहे हैं। पंचायत व ग्रामीण विकास विभाग के कैबिनेट मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया ने पूर्व मुख्यमंत्री व कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष पर कटाक्ष करते हुए कहा कि उनके आग लगाने वाला बयान किसी आतंकवादियों के समान है, जो कि राष्ट्रद्रोह की श्रेणी में आता है। मैं सरकार से मांग करता हूं कि कमलनाथ पर राष्ट्रद्रोह का मामला दर्ज किया जाए। पूर्व भाजपा पार्षद सीमा टाक और रतलाम के स्टेशन रोड पुलिस थाना प्रभारी के बीच में फीवर क्लिनिक पर तीखी नोकझोंक देखी गई, जिसका वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल भाजपा के पूर्व पार्षद सीमा टांक को लोगों ने बताया कि वह अपनी कोविड 19 जांच के लिए सिविक सेंटर स्थित तरणताल फीवर क्लिनिक पहुँचे। वहाँ पर उनसे जाँच के लिए ई पास मांगा जा रहा है। इस पर उन्होंने जनता की परेशानियों को समझते हुए फीवर क्लिनिक पहुँचने पर सवाल उठाया। उन्होंने कहा कि जब जिला कलेक्टर और एसपी बोल चुके हैं कि मेडिकल इमरजेंसी में कोई ई पास नहीं मांगा जाएगा, इसके बावजूद ई पास क्यों मांगा जा रहा है। वहाँ पर मौजूद स्टाफ ने कहा कि हमको ऊपर से आदेश है। इस पर विवाद खड़ा हो गया और भीड़ इकट्ठा हो गई। इस बीच दो बत्ती पुलिस थाने के टीआई किशोर पाटनवाला लाव लश्कर के साथ में वहाँ पर पहुँच गए और मामले को शांत करवाया गया।
बहुत ही क्लियर निर्देश है। अगर आप मेडिकल इमरजेंसी के अलावा फीवर क्लिनिक पे जा रहे हैं तो आपको ई पास बनवा के जाना पड़ेगा। क्योंकि लोग वहाँ एकत्र हो गए थे, इसलिए उनको सैंपलिंग करा दिया गया। जो नहीं निकल सकते वो फोन करें, उनके घर पे जाके आरआरटी टीम ले रही है, लेकिन बिना ई पास के लोगों को जाने नहीं दिया जाएगा। बड़ा स्पष्ट है, नियम तोड़ने नहीं दिया जाएगा।
सर, एक महिला नेत्री भी वहाँ पहुँची थी और कुछ हुई थी।
नहीं, मैं तो वहाँ नहीं था, मेरे पास मैसेज आया कि कुछ लोग इकट्ठा है, उनके पास पास नहीं है, तो मैंने कहा कि उनकी सैंपलिंग कर दो।
सर, अभी क्या घर घर जाके कुछ शुरू कर दिया है क्या?
हम लोग पिछले सात दिनों में सैंपलिंग 1800 से ज्यादा कर रहे हैं, जो पहले।
इंदौर के तुकोगंज थाना क्षेत्र के गीता भवन चौराहे पर कांग्रेसियों को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का पुतला जलाना महँगा पड़ गया। इस मामले पर तुकोगंज थाने में पूर्व मंत्री व विधायक समेत करीब 10 कांग्रेसियों पर कोरोना कर्फ्यू का उल्लंघन करने का मामला दर्ज किया गया। दरअसल पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ पर प्रकरण दर्ज करने से बौखलाए कांग्रेसियों द्वारा कल गीता भवन चौराहे पर मुख्यमंत्री का पुतला जलाया गया था, जिसमें कि इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह के निर्देशन में पूर्व मंत्री सज्जन सिंह वर्मा, विधायक संजय शुक्ला समेत अन्य 10 कांग्रेसियों पर कोरोना कर्फ्यू का उल्लंघन करने का मामला दर्ज किया गया। वहीं पर पुलिस ने बताया कि अभी तक किसी भी कांग्रेसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। Madhya Pradesh की भाजपा सरकार द्वारा दमनकारी नीति को अपनाते हुए पूर्व मुख्यमंत्री व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ पर दर्ज कराए गए झूठे प्रकरण के विरोध में पूरे प्रदेश में युवा कांग्रेसियों द्वारा एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया गया। इसी कड़ी में जावरा में शहर कांग्रेस अध्यक्ष के कोरोना गाइडलाइंस का पालन करते हुए जावरा शहर थाने पर थाना प्रभारी वीडी जोशी को आवेदन दिया गया और कहा गया कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, स्वास्थ्य मंत्री व प्रभारी मंत्री के विरुद्ध एफआईआर दर्ज की जानी चाहिए, क्योंकि इन्हीं की लापरवाही से सैकड़ों की संख्या में लोगों की मौत हो गई है। उन्होंने चुनाव कराने के चक्कर में लोगों की जिंदगियों को दांव पर लगा दिया है।
हमने इसमें इस कोरोना काल के अंदर जो दोषी हैं उनको उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के लिए आज आवेदन दिया है और उस आवेदन के अंतर्गत हमने मांग की है कि जो सेकंड वेव कोरोना की, जिसको सरकार, शासन और प्रशासन को मालूम था कि सेकंड वेव बहुत तेज़ी से इस पूरे देश और प्रदेश के अंदर आने वाली है, लेकिन शासन और प्रशासन के बैठे जिम्मेदारों ने उसकी, उसके ध्यान न रखते हुए लापरवाही पूर्वक उस लहर को लिया, जिसके परिणाम स्वरूप प्रदेश में और हमारे शहर में हजारों सैकड़ों लोगों को अपनी।
कोरोना महामारी के बीच में इंदौर में इस वक्त राजनीति भी खूब जोर पकड़ रही है। लगातार बीजेपी और कांग्रेस की तरफ से ज्ञापन सौंपने का दौर जारी है। इसी कड़ी में अब कांग्रेसियों ने डीआईजी को ज्ञापन सौंपा है, जिसमें कि बीजेपी के प्रदर्शनकारियों पर एफआईआर दर्ज करने की मांग की गई है। वहीं आरोप लगाए गए हैं कि पुलिस एक तरफा कार्रवाई कर रही है। बता दें कि यूथ कांग्रेस द्वारा किए गए मौन प्रदर्शन करने वाले विधायक सज्जन सिंह वर्मा, शहर कांग्रेस अध्यक्ष समेत अन्य 10 कार्यकर्ताओं पर धारा 188 का प्रकरण दर्ज किया गया है, जिसे बाद जिसके बाद से आज ज्ञापन सौंपने का दौर जारी रहा।
आज हम संविधान की शपथ लेने वालों को संविधान की याद दिलाने आए थे कि संविधान की गरिमा का पालन करना आपका सबसे पहला धर्म है। सरकारें तो आती जाती रहती हैं, नेता आते जाते रहते हैं। कल 28 जगह इंदौर में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, भाजयुमो के कार्यकर्ताओं ने पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ जी का पुतला जलाया। ढाई घंटे बाद कांग्रेस के हम लोगों ने एक पुतला जलाया। हम पे तत्काल एफआईआर।
रतलाम के सपूत शहीद कन्हैया लाल जाट पंचतत्व में विलीन हो गए। पूरे राजकीय सम्मान और सेना के प्रोटोकॉल के अनुसार उनका अंतिम संस्कार किया गया। बड़ी बेटी आराध्या ने अपने पिता को मुखाग्नि दी है। कन्हैया को सेना के जवानों ने गार्ड ऑफ ऑनर देकर सलामी दी। इस मौके पर शहीद कन्हैया की पत्नी और बेटी आराध्या ने सैल्यूट करके शहीद को नमन किया। अपने लाडले सपूत को विदाई देने के लिए लोगों का जन सैलाब देखने को मिला। कोरोना गाइडलाइंस के बावजूद गुड़ावद गांव में भीड़ देखने को मिली। शहीद के अंतिम संस्कार में रतलाम सांसद गुमान सिंह डामोर और ग्रामीण विधायक दिलीप मकवाना उपस्थित हुए। वहीं पर प्रदेश सरकार के मंत्री मोहन यादव ने भी शहीद के घर पहुंचकर श्रद्धा सुमन अर्पित किए हैं।
मंदसौर जिले की पिपलिया मंडी पुलिस को मुखबिर की सूचना पर एक संदिग्ध ट्रक मिला, जिसमें कि 41 गौवंश भरे हुए थे, जिसमें से तीन गौवंश मृत अवस्था में पाए गए। सब इंस्पेक्टर अशोक शुक्ला ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि मुखबिर से मिली सूचना के आधार पर एक ट्रक गौवंश लेकर के नीमच तरफ जा रहा था। जानकारी मिली और जिसको लेकर थडोद फंडा महू नीमच मार्ग पर रोककर तलाशी की गई और 41 गौवंश पाए गए। मौके से दो लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। अगली खबर गुना से है, जहां पर आगजनी से पीड़ित परिवार से मिलने के लिए जिला कांग्रेस प्रतिनिधि मंडल पहुंचा। दरअसल पीड़ित फूल सिंह साहू के घर पर अचानक आग लग गई थी, जिससे कि फूल सिंह का घर जलकर तहस नहस हो गया। वहीं पर घर का लगभग आधा हिस्सा जलकर खाक हो गया, जिससे कि साहू परिवार को खासा नुकसान हुआ। वहीं मौके पर स्थानीय लोगों ने आकर मदद भी की है और आग पर काबू पाया है। आज जिला कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल साहू परिवार से मिलने के लिए पहुंचा। प्रतिनिधिमंडल में किसान कांग्रेस के अध्यक्ष वीरेंद्र सिसोदिया ने आगजनी से पीड़ित परिवार को दस हजार रुपए निजी तौर पर सहायता भी की है। इंदौर में टोटल लॉकडाउन के दौरान जिला प्रशासन और नगर निगम के द्वारा टोटल सैनिटाइजेशन का काम युद्ध स्तर पर किया जा रहा है। इंदौर शहर की सभी छोटी बड़ी जो मंडियां हैं वहां पर सैनिटाइजेशन का काम जारी है। इसी कड़ी में दूसरे दिन भी निरंजनपुर स्थित सब्जी मंडी में निगम व जिला प्रशासन द्वारा संयुक्त रूप से सैनिटाइजेशन का काम किया गया। इस काम के निरीक्षण के लिए कलेक्टर मनीष सिंह और निगमायुक्त प्रतिभा पाल भी पहुंचे और पूरे मंडी क्षेत्र का दौरा किया। कलेक्टर मनीष सिंह का कहना है कि भले ही शहर में सब्जी मंडी बंद है, लेकिन कई बार यह वायरल या वायरस बंद मंडियों में भी रह जाता है, क्योंकि यहां पर पहले भी कई लोग आकर व्यापार कर चुके हैं और वायरस एक स्थान पर कई दिनों तक रहता है। इस तर्क के आधार पर शहर में मंडियों को सैनिटाइज किया जा रहा है। आने वाले दिनों में शहर के मुख्य बाजारों में और तीसरे चरण में शहर के मुख्य मार्गों पर नियमित रूप से सैनिटाइजेशन का काम किया जाएगा।
अभी लक्ष्य ये रखा गया है कि जिस समय तक ये जनता कर्फ्यू चल रहा है उस समय हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कोशिशें ऐसी कर लें जो कि संक्रमण की गति को कम करने में और जो संक्रमण की चेन है उसे तोड़ने में मददगार हो। इसी को ध्यान में रखते हुए लगातार शहर में जहां पॉजिटिव पेशेंट निकल रहे हैं वहां कंटेनमेंट जोन्स बनाए जा रहे हैं। जो एरियाज ऐसे हैं, जो पब्लिक एरियाज हैं, लोग बहुत आते हैं जहाँ एक साथ संख्या लोगों की ज़्यादा रहती है, वहाँ पर इंटेंसिव तरीके से सैनिटाइजेशन का काम हो, जैसे कि इस, इस परिधि में अपनी सभी मंडी।
देखिए, जितने भी
कंजेस्टेड एरियाज रहे हैं जहाँ संक्रमण ज़्यादा होता है, उसमें सर्वाधिक जो खतरा रहता है संक्रमण फैलने का वो सब्जी मंडियों से रहता है, क्योंकि स्वरूप ही इस प्रकार का है उसकी कार्यशैली का, और इसलिए पहले चरण में उसको कर रहे हैं। और उसके बाद जितने भी ये कंजेस्टेड जो अपने मार्केट प्लेसेस हैं उनको भी किया जाएगा। अस्पतालों के चारों तरफ जो है दवा बाजार की तरफ नियमित चल रहा है रात में, उसको और इंटेंसिव किया जाएगा, उसको अस्पतालों में, दवा बाजार में, इस तरह के लोकेशंस में। ऐसे जितने भी लोकेशंस हैं जहाँ संभावित संक्रमण है उसको आ, सभी को सैनिटाइज इंटेंसिव तरीके से किया जा रहा है। वन परसेंट हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन को संभाल के बना रहे हैं ताकि।
सिंगरौली के मोरवा वार्ड नंबर 9 के आंगनबाड़ी में व्यवस्थाओं का अकाल है। स्वास्थ्य कार्यकर्ता इस महामारी में बिना पंखे, बिजली, साफ सफाई को भी ड्यूटी करने को मजबूर हैं। ना साफ सफाई है और ना ही पंखा, लाइट की व्यवस्था भी नहीं है। गेट के सामने बालू का ढेर लगा हुआ है। ऐसे में कर्मचारियों और लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लगातार मामले को लेकर प्रशासन को अवगत कराया जा रहा है, पर अभी तक कोई भी मदद नहीं मिल पाई है। इंदौर शहर में लगातार दुष्कर्म के मामले सामने आ रहे हैं। ऐसा ही एक मामला सामने आया है परदेसीपुरा थाना क्षेत्र से, जहां पर भतीजे द्वारा ही अपनी चाची से दुष्कर्म का मामला सामने आया। दरअसल लसूडिया क्षेत्र के रहने वाली पीड़िता ने 21 मई को पुलिस से शिकायत की कि कुलकर्णी भट्टे में रहने वाला उसके भतीजे ने उसके साथ में दुष्कर्म किया है और किसी को बताने पर जान से मारने की धमकी दी है। थाना परदेसीपुरा प्रभारी अशोक पाटीदार के अनुसार पीड़िता की शिकायत के आधार पर आरोपी भतीजे के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया था, जिसे कि गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया गया है। इंदौर में मालवा मील के पास में बनी हुई कर्मचारियों के ऑफिस में भीषण आग लग गई। देखते ही देखते आग ने पास की कुछ दुकानों को भी अपनी चपेट में ले लिया। वहीं पर मामले की सूचना तत्काल पुलिस और फायर ब्रिगेड को दी गई, जिसके बाद में मौके पर पहुँची फायर ब्रिगेड की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद में आग पर काबू पा लिया है। फिलहाल आग कैसे लगी इसके कारणों का खुलासा नहीं हो सका। वहीं पर इस आग से लाखों रुपए के नुकसान का आकलन लगाया जा रहा है।
हम लोगों को जो है मालवा मिल के पास में कोई पेड़ी है, संस्था है, उसके अंदर आग लगने की सूचना प्राप्त हुई। यहाँ पर देखा हम लोगों ने कि जो है पीछे की साइड में मालवा मिल पेड़ी के कर्मचारियों की जो है कर्मचारियों की कोई पेड़ी वगैरह है, उसके अंदर आग लगने लगी थी, जिसको हमारे द्वारा दो गाड़ी तीन चार टैंकर कोच के हमारे द्वारा कंट्रोल कर लिया गया है। कौन सी दुकानों में भी कुछ आग लगी? नहीं, दुकान वुकान वगैरह नहीं जली एक भी। इसके पीछे की साइड नहीं कोई दुकान नहीं जली है। इसके पीछे की साइड पेड़ी जो बना रखी थी इन लोगों ने संस्था मालवा मिल की कर्मचारियों की जो संस्था थी, इसके अंदर आग लगी थी।
इंदौर के सिरपुर धार रोड नूरानी चौराहे के पास में मेन रोड पर कई दिनों से भयंकर कचरा पड़ा हुआ है, जिसके कारण चारों तरफ गंदगी और बदबू है। गंदगी के कारण बीमारियों के संक्रमण का भी खतरा है, जिसके कारण यहां से आने जाने वाले लोग काफी परेशान हैं। जब पंचायत के अधिकारियों से कचरा हटवाने की बात कही गई तो अधिकारियों ने स्पष्ट कचरा हटाने से मना कर दिया और तर्क दिया कि हमारी पंचायत की सीमा में यह स्थान नहीं आता। फिर जब नगर जो निगम है उसके अधिकारियों से कचरा उठाने की बात की गई तो निगम अधिकारियों ने कचरा उठाने से मना कर दिया और पल्ला झाड़ लिया। अब इस मामले पर जो लोग वहां पर रह रहे हैं वो धरना देने की चेतावनी दे रहे हैं। खबर Madhya Pradesh के रीवा जिले से है, जहां पर कोरोना महामारी के चलते संपूर्ण लॉकडाउन लगाया गया है और शादी विवाह के कार्यक्रम में भी पूरी तरीके से प्रतिबंध है। मगर इसके विपरीत बिछिया थाना क्षेत्र के महाजन टोला में शादी समारोह का आयोजन किया गया, जहां पर थाना प्रभारी जगजीत जगदीश ठाकुर अपने दलबल के साथ में दबिश देने पहुंचे। दबिश देते हुए शादी समारोह में शामिल हुए आधा दर्जन से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया। साथ ही कोविड 19 गाइडलाइंस का उल्लंघन करने पर मुखिया सुरेश साकेत पर भी मामला दर्ज किया गया है।
कल करीब रात को साढ़े दस बजे के आसपास नगर पुलिस अधीक्षक अपने पुलिस अधीक्षक महोदय का जरिए मुखबिर की सूचना उनको मिली थी कि महाजन टोला में जो आपकी हरिजन बस्ती है वहाँ पे एक परिवार में जो है शादी समारोह चल रहा है। उसकी तस्दीक के लिए हम लोग अपने स्टाफ के साथ जब पहुंचे तो वहाँ पे तीस से चालीस लोग जो है काफ़ी मात्रा में इकट्ठे थे। तो उनको जैसे ही पुलिस पहुंचती तो भगदड़ मचने का सब लोग भागने लगते हैं, जिसमें मुखिया को पकड़ा गया। मुखिया को पकड़कर पूछताछ की गई तो उसने कोई परमिशन लेना ना बताया, ना ही कोई परमिशन थी उसके पास। उसको थाना लाकर जो है उसके विरुद्ध जो है कोविड नाइन्टीन उल्लंघन करने पर जो है।
रीवा जिले के मऊगंज से स्वास्थ्य विभाग का अमानवीय चेहरा एक बार फिर सामने आया है, जहां पर एक महिला की मौत के बाद में उसके शव को शव वाहन भी नसीब नहीं हुआ। दरअसल मामला मऊगंज क्षेत्र के माच खोहर गांव का है, जहां पर 60 वर्षीय वृद्धा को सांप ने काट लिया, जिसके बाद परिजन उसको लेकर मऊगंज के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुंचे, जहां पर डॉक्टरों ने उसको मृत घोषित करते हुए शव का पोस्टमार्टम किया। उसके बाद जब परिजनों ने अस्पताल प्रबंधन से शव वाहन की मांग की तो उन्होंने शव वाहन देने से इनकार कर दिया, जिसके बाद में परिजन मोटरसाइकिल से ही शव लेकर अपने गांव तक पहुंचे। रायसेन जिले के बेगमगंज में कोरोना जैसी महामारी से निपटने के लिए लोग अलग-अलग तरीके अपना रहे हैं। ऐसे में बेगमगंज वन विभाग में पदस्थ वन रक्षक Nitendra Arya online yoga classes के जरिए लोगों को स्वस्थ रहने के लिए मोबाइल के जरिए कई जिलों के लोगों को योगा कराते हैं। बता दें कि योगा महिलाएं, पुरुष और बुजुर्ग भी सीखते हैं। वहीं पर योगा सिखाने वाले नितेंद्र का कहना है कि योग शारीरिक और मानसिक संतुलन बनाकर आंतरिक एवं बाहरी रोगों को दूर करता है। पूरे शरीर, शरीर की कार्य प्रणाली को सुचारू रखने में योग सहायक है। शरीर स्वस्थ रहता है। योग अपने आप में पूर्ण विज्ञान है।
योग के माध्यम से जो बॉडी में आमूल परिवर्तन होता है वो और किसी विद्या से नहीं होता। योग के माध्यम से मेरे आसनों जो मेरी हड्डियों में लचकता है वो पैदा।
एक तरफ भारतवर्ष वैश्विक महामारी कोरोना की मार झेल रहा है, तो वहीं पर दूसरी ओर शोषित दलित बदहाली और बीमारी की मार झेल रहे हैं। गरीब परिवार जिंदगी और मौत के बीच में पल पल मरता हुआ दिखाई देता है। ऐसा ही कुछ मामला गौरेला पेंड्रा मरवाही से सामने आया है, जहां पर ग्राम पंचायत चना डोगरी में रहने वाले पीड़ित अजय सुमेर एक हादसे के बाद अपाहिज हो गए और अब इलाज के लिए पीड़ित परिवार के पास पर्याप्त पैसे नहीं हैं, जिसके बाद अब पीड़ित परिवार सरकार से इलाज के लिए गुहार लगा रहा है। परिवार का कहना है कि वह आर्थिक रूप से काफी कमजोर हैं, असमर्थ हैं, इसलिए मुख्यमंत्री जी उनकी मदद करें। और इन्हीं खबरों के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।